Accounting No Problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ R.D. टली प्राइम की इस वीडियो सीरीज के आज की अधियाय में हम आपको बताएंगे लेजर्स को अल्टर और डिलीट कैसे करते हैं इससे पहले वाली दो वीडियो में हमने आपको क्रमश सिंगल लेजर और मल्टिपल लेजर्स बनाना बताया था इस वीडियो में हम आपको लेजर्स को अल्टर और डिलीट करना बताएंगे तो आज के अध्याय में सबसे पहले हम देखेंगे किसी एक लेजर यानी सिंगल लेजर को अल्टर कैसे करते हैं अभी हम Gateway of Tally पर हैं यहां किसी भी option का उप्योग करने के लिए उसे सेलेक करना होता है उसके तीन तरीके हैं पहला Up or Down arrow keys से उस पर जाएं और Enter Press करें एक अक्षर Capital और Bold है और उसका कलर नीला है दरसल यह अक्षर उन Options की Shortcut Keys है चलिए आगे बढ़ते हैं किसी भी Masters में Alter करने के लिए हमें Alter Option पर जाना होता है और जैसा कि आप देख रहे हैं इसकी Shortcut Key है A हम A प्रेस कर रहे हैं यह List of Masters आ रहे है हम Legors में Alteration यानि की बदलाव करना चाहते हैं तो यहां से हमें Legors सिलेक करना होगा देखिए ऐसा करते ही List of Legors आ गई है और इस List में सभी Legors के नाम दिखाई पड़ रहे हैं आप जिस Legors को Alter करना चाहते हैं उसे सिलेक करें जैसे कि हमने Supplier रशोक ट्रेडर को सिलेक किया यह देखिए Legors Alteration विंडो आ गई है इसमें Legors बनाते समय आपने जो भी Details दी होंगी वो दिखाई पड़ेंगी यहां से आप नाम, Group, Mailing Details या Opening Balance अत्यादी जिसमें भी चेंजिस करना चाहें कर सकते हैं हम Mailing Details में कुछ चेंजिस कर रहे हैं अब इस Window को Ctrl और A Keys प्रेस करके Accept कर लेते हैं और अब Escape की प्रेस करते हुए Gateway of Tally पर चलते हैं अब आपको बताते हैं कि किसी लेजर को स्थाई रूप से कैसे समाप्त करते हैं यानि उसे Delete कैसे करते हैं उसके लिए भी आपको Alter में ही जाना होगा यह अभी हम Gateway of Tally पर हैं Alter में जाने के लिए एक ही प्रेस करेंगे यहां Lager Select करेंगे अब वो लेजर सेलेक करें जिससे आप Delete करना चाहते हैं यह देखिए Lager Alteration विंडू आ गई है इस स्क्रीन पर Alter और D एक साथ प्रेस करें एक छोटी विंडू आएगी जिसमें आपसे पुछा जाएगा कि क्या आप इससे Delete करना चाहते हैं यदि हां तो Y या Enter Press करें और यदि नहीं तो N प्रेस करें यहां पर एक महत्वपून बात ध्यान रखें कि जब आप किसी Lager में कोई Transaction कर लेते हैं यानि किसी Lager को लेकर कोई Voucher Entry कर लेते हैं तो उसे Delete नहीं किया जा सकता ऐसी स्थिती में Alter और D प्रेस करने पर भी Delete का कोई Message नहीं आएगा यहां हम इस Lager को Delete करना चाहते हैं इसलिए Enter Press कर रहे हैं देखे ऐसा करते ही हम List of Lagers पर आ गए हैं और हमने जो Lager अभी Delete किया था वो अब यहां पर दिखाई नहीं पड़ रहा है चलिए अब आपको बता देते हैं Multiple Lagers में Alteration कैसे करते हैं उसके लिए Chart of Accounts पर जाना होगा जिसके लिए हम H Key प्रेस कर रहे हैं यहां पर Lagers Highlighted है Enter Press करें यह देखे चार्ट of Accounts की स्क्रीन आ रही है यहां पर Multi Masters में जाने के लिए Alter और H Key प्रेस करेंगे अब यहां पर दिखाई पड़ रहे Multi Alter को Select करेंगे ऐसा करते ही Select Group की स्क्रीन ओपन हो जाएगी और List of Groups दिखाई पड़ेगी यदि आपको किसी एक Group में बनाए गए Lagers में कोई Changes करना है जैसे कि उनके नाम, Group या Opening Balance में कोई Change करना है तो उस Group को Select कर ले जैसे यहां पर हम Bank Accounts Group को Select करके Enterprise कर रहे हैं ऐसा करते ही Multi Lager Alteration Window खुल जाएगी यहां पर आप देख सकते हमने Bank Group में दो Lagers बना रखे हैं इनमें से State Bank of India का नाम और Group दोनों ही सही है पर दूसरी जो Bank है उसका नाम Bank of India न होते हुए Bank of Maharashtra है और इस Bank से हमने CC Limit ली हुई है यानि यह Lager Bank Accounts Group में न होकर Bank OCC Account Group में होना चाहिए तो हमको यहां पर चिंजिस करना होंगे तो हम यह चिंजिस कर देते हैं यहां अपने ध्यान दिया होगा कि हमने Bank OCC Account सेलेक किया था पर यहां Bank OD Account लिखा हुआ दिखाई पड़ रहा है वास्ता में यह एक हे Group के दो नाम हैं और इस बारे में हमने आपको List of Accounts में बताया भी था कि Tally ने कई Groups और Sub Groups को दो-दो नाम दिये हुए हैं यहां से यदि आपको Opening Balance डालना हो या उसमें कोई चिंजिस करना हो तो वो भी आप कर सकते हैं अब इस Window को Accept कर लेते हैं Window को Accept करते ही हम वापस Select Group की स्क्रीन पर आ गए हैं जिसमें List of Groups दिखाई पड़ रही है चलिए अब हम किसी भी Group के अंदर बने Legers को एक साथ कैसे Alter कर सकते हैं यह देख लेते हैं उसके लिए All Item को Select करें देखें ऐसा करते ही Multilager Alteration Window आ गई है जिसमें सभी Legers के नाम आ रहे हैं और उनके आगे वो जिस Group में बने हैं उनके नाम भी दिखाई पड़ रहे हैं इसके अलावा यदि आपने कोई Opening Balance दिया होगा तो वो भी यहां पर दिखाई पड़ेगा जैसा कि हमने अभी आपको इसके पहले बताया था उसी तरह आप यहां भी किसी Leger के नाम, Group या Opening Balance में चिंजिस कर सकते हैं उदारन के लिए हमने गलती से अपने Customer Suresh & Company का Leger Sundry Creditors Group में खोल लिया था तो उसे ठीक करके Sundry Dators Group में कर देते हैं इसी तरह हम Proprietor Capital Account का नाम बदल कर Capital Account करना चाहते हैं वो कर देते हैं इसी तरह से Leger में और भी जो कोई Changes करना हो वो किये जा सकते हैं अब हमें कोई Change नहीं करना है इसलिए हम इस Window को Accept कर लेते हैं दोस्तों हम हर वीडियो में कुछ नई बातें डिटेल में समझाते हैं और बाद में शॉट में उनका उपयोग करते हैं यदि आप चाहते हैं कि कुछ भी उपयोगी सीखने से आप वन्चित ना रह जाएं तो क्रप्या सभी वीडियो को क्रमानुसार ही देखें इस वीडियो में हमने सिंगल लेजर और मल्टिपल लेजर में ऑल्टोरेशन कैसे करते हैं ये बताया साथ ही लेजर को डिलीट कैसे करते हैं ये भी बताया इसके बाद वाली वीडियो में आप जानेंगे कि सोर्स डॉक्यूमेंट्स क्या हैं और टैली में उनका क्या उप्योग है